हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK tricks with Sadik में। दोस्तों, एक तरफ जहां रेलवे ने एएलपी की वैकेंसी देकर के खुशखबरी कैंडिडेट्स को जो है खुशखबरी दे दी है, तो वहीं पर जो है दूसरी तरफ रेलवे ने सभी को चौंका भी दिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि अभी से जो जितनी भी वैकेंसी आती थी एएलपी प्लस Technician आती थी, मतलब एएलपी के साथ साथ Technician की भी भर्ती आती थी, लेकिन यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन जारी किया जा रहा है वो छप्पन सौ छियानवे पोस्ट पर मात्र मात्र मतलब कि मान के चलिए सिर्फ और सिर्फ एएलपी, ALP vacancy ही जो है जारी की जा रही है। मतलब कि कह सकते हैं कि रेलवे ने यहाँ सभी को चौंका दिया है। तो इस बार जो है Technician की क्या भर्ती नहीं आएगी? तो दोस्तों इस बारे में भी हम ऑफिशियल डाटा पर बात करेंगे कि ऑफिशियल डाटा क्या कहता है, इस बार एक Technician की भर्ती आएगी या फिर नहीं, छात्रों के साथ धोखा तो नहीं हो रहा है, इसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले जो चैनल पर नए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती बोर्ड की पल पल के अपडेट्स के लिए। दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, क्योंकि सबसे पहले अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिल रही है और जो है ऑफिशियली जो है हम आपको डाटा बताने वाले Technician भर्ती के रिगार्डिंग। वहीं पर बात करें तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि बहुत ही यूजफुल वीडियो आपके साथ आपके लिए जो है होने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है कि यहाँ पर रेलवे ने जो है एम्प्लॉयमेंट नोटी एम्प्लॉयमेंट जो न्यूज़पेपर होता है उसमें सबसे पहले जो है एडी अपना एडवर्टाइज दे देती है वैकेंसी के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर आप सभी को पता है zero one oblique two thousand twenty four यहाँ पर रेलवे की पहली भर्ती है, सी एन नंबर, ठीक है, सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन में। तो आपको सभी को पता है कि बीस जनवरी से यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होकर के उन्नीस फरवरी तक यहाँ पर के रात के ग्यारह बज के उनसाठ मिनट तक आप फॉर्म जो है भर सकते हैं, पूरा एक महीने का टाइम दिया जाएगा। अब बात करेंगे तो हमेशा जो है एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन जो आता है तो इसमें साथ ही साथ जो है एएलपी के साथ साथ जो है Technician की भर्ती भी आती है। जैसा कि अगर हम दो हज़ार अठारह में जो ALP technician की भर्ती आई थी तो उसका नोटिफिकेशन अगर हम ओपन करें एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन का तो देखते हैं। तो देखिए दोस्तों ये हमने एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर जो है दो हज़ार अठारह का ओपन कर रखा, आप देख सकते हैं न्यू दिल्ली तीन फरवरी से लेकर के नौ फरवरी के दो हज़ार अठारह के बीच में, मतलब कि दो हज़ार अठारह का दिया गया तीन फरवरी से नौ फरवरी के बीच में। ये हर शनिवार को जो है नोटिफिकेशन जो है दिया जाता है। देखिए यहाँ पर आरआरबी की जॉब हाईलाइट्स दिया गया था। आरआरबी में रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड्स की जो है सत्ताईस हज़ार उन्नीस पोस्ट आई थी, जिसमें लास्ट डेट जो है छब्बीस फरवरी बताई गई थी और इसका पेज नंबर देखिए इकतीस दिया गया है। तो इकतीस नंबर पेज नंबर हम ओपन करते हैं। अब दोस्तों हमने जो है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर का जो है इकतीस नंबर का पेज ओपन कर लिया। रिक्रूटमेंट में government of India ministry of railways railway recruitment boards. जब यहाँ पर नीचे आएंगे तो देखिए सारा सब कुछ इस तरह से दे रखा है जिस तरह से अभी जो है ALP technician की जो भर्ती आने वाली है दो हज़ार चौबीस की उसके रिगार्डिंग दिया है। तो देखिए यहाँ पर वैकेंसीज के बारे में दिया गया है। असिस्टेंट लोको पायलट की सत्रह हज़ार आठ सौ उनपचास पोस्ट दी गई थी। वहीं पर जो है वेरियस पोस्ट ऑफ Technician, साथ में Technician की भी पोस्ट दी गई थी नौ हज़ार एक सौ सत्तर। तो उसके बाद जो है आपका सब कुछ इस तरह से दे रखा था, आपका एज जो है कब से कब तक मान्य, मतलब कि कितने कौन से कैंडिडेट्स इसमें फॉर्म भर सकते हैं और जो है कितने एज वाले कैंडिडेट्स और इसका जो है मेडिकल इसका एग्जामिनेशन फ़ीस कितना रहेगा, इंपॉर्टेंट डेट वगैरह दे रखी थी। सत्ताईस एक से स्टार्ट होकर के जो है इसका जो है छब्बीस दो दो हज़ार अठारह तक यह फॉर्म भर सकते हैं, इस तरह से सब कुछ दे रखा था।
तो इस तरह से जो है एएलपी के साथ जो है साथ में Technician भी भर्ती आती है, हमेशा आप सभी को पता है। लेकिन इस बार जो है रेलवे ने जो 2024 में पहली भर्ती देने जा रही है सीएन सेंट्रलाइज एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग, तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार छः सौ छियानवे एएलपी की ही बात की जा रही है। मतलब 2024 वाली भर्ती में बात करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ एएलपी की वैकेंसी की बात की जा रही है, यहाँ पर Technician की वैकेंसी की बात नहीं की जा रही है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो ऑफिशियली डाटा अगर देखा जाएगा तो रेलवे ने जो है कुछ ही दिन पहले रेलवे बोर्ड ने एक सर्कुलर जारी किया था कि जिसमें जो है सारे स्टैंड बाय कैंडिडेट्स, लगभग जो है सारे स्टैंड बाय जो कैंडिडेट्स है ALP technician की 2018 वाली भर्ती में जो Technician जितने भी कैंडिडेट्स है उनको जो है 2023 तक के, तो दोस्तों जो 2018 में ए Technician ALP technician की भर्ती आई थी उसमें एएलपी के स्टैंड बाय कैंडिडेट्स को जो है वैकेंसी के थ्रू मतलब फुलफिल कर लिया था, स्टैंड बाय कुछ कैंडिडेट्स वेटिंग कैंडिडेट्स को लेकर के। वहीं पर बात करें तो जो Technician का 2018 में एएलपी के साथ जो Technician भर्ती आई थी उसमें जो है स्टैंड बाय कैंडिडेट्स को अभी भी फुलफिल किया जा रहा है, उनकी जो है उन्हीं को लेकर के 2018 की भर्ती से ही अभी जो है Technician वाले कैंडिडेट्स का काम चलाया जा रहा है। मतलब हम बोल सकते हैं कि अभी जो है तीस छः दो हज़ार पच्चीस, तीस जून 2025 तक के जितनी भी वैकेंसी खाली होने वाली Technician की, तो वो जो है वेटिंग वाले जितने भी 2018 के कैंडिडेट Technician में जो वेटिंग में है उन्हीं को जो है यहाँ पर अपॉइंटमेंट दे करके उन्हीं से जो है भर्ती को फुलफिल करवा लिया जा रहा है। मतलब कि हम बोल सकते हैं कि जो 30 जून 2025 तक जितनी भी वैकेंट होने वाली है Technician की पोस्ट, तो जो है 2018 की भर्ती से ही उनका काम चलाया जा रहा है। 2018 में जो कैंडिडेट्स वेटिंग में है उन्हीं से जो है अपॉइंटमेंट करवा लिया जा रहा है, उन्हीं को भर्ती दे दी जा रही है। तो इसके बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर 2018 से ही काम चलाया जा रहा है। तो 2024 में सिर्फ और सिर्फ आपकी एएलपी की ही भर्ती आएगी, इसमें कहीं से कहीं तक जो है Technician की भर्ती का कोई नामो निशान यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट नोटिस में भी नहीं दिया गया है और फुल जब एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन में नहीं दिया गया है तो ऐसा लग रहा है कि जो डिटेल नोटिफिकेशन दिया जाएगा आजकल में तो वो भी जो है उसमें भी आपका Technician की जो है भर्ती का कोई भी जिक्र नहीं होगा। मतलब हम कह सकते हैं कि यहाँ पर 30 जून 2025 तक के जो वैकेंसी 2018 के कैंडिडेट से भरा जा रहा है, तो उसके बाद जो है अभी 2024 वाली भर्ती में आपका Technician का जो है वैकेंसी नहीं देने वाली रेलवे, क्योंकि यहाँ पर जो है 2018 वाले कैंडिडेट्स वेटिंग से ही जो है वेटिंग वाले कैंडिडेट से यहाँ पर वैकेंसी को फुलफिल किया जा रहा है, भर्ती को पूरा कर लिया जा रहा है। तो 2024 वाली भर्ती में आपका जो है Technician वाले कैंडिडेट्स के यहाँ पर कुछ भी नोटिफिकेशन नहीं आने वाला है, मतलब कि Technician की यहाँ पर भर्ती नहीं आएगी। तो I hope कि आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि किस वजह से यहाँ पर छात्रों के साथ धोखा किया जा रहा है। देखिए कैंडिडेट्स, हमेशा हमें देखा जाए तो यहाँ पर एएलपी के साथ Technician भर्ती आना कंपलसरी होता है, लेकिन यहाँ पर इस बार रेलवे बोर्ड ने पूरा उल्टा कर दिया है। अब पता नहीं यहाँ पर ये क्या करेगी, हो सकता है भविष्य में आपको वैकेंसी दे दे, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर अगर वैकेंसी देना होता तो यहाँ पर चार वैकेंसी, आठ वैकेंसी, सौ, दो सौ वैकेंसी कुछ तो दी होती, लेकिन यहाँ पर जो है एक भी वैकेंसी जो है Technician की नहीं दी गई। तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर एएलपी के साथ साथ जो है अब Technician की भर्ती नहीं देगा इस एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन में। या हम बोल सके तो इस वैकेंसी में जो है Technician की भर्ती का कहीं से कहीं तक दूर दूर तक कोई भी अंदेशा नहीं लग रहा है। तो दोस्तों I hope कि आपको सारी बात समझ में आ गई। अगर वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अगर इसके रिगार्डिंग, अगर Technician भर्ती के रिगार्डिंग यदि कोई कैंपेन चलाया जाएगा तो हम ज़रूर जो है उसमें पार्टिसिपेट करेंगे और जो है अपने मांग को ऊपर बढ़ाएंगे, ताकि सरकार को जो है दिखे कि यहाँ पर जो है जितने भी कैंडिडेट्स 2018 में एलिजिबल नहीं हुए थे तो अब उनको Technician में अगर एलिजिबिलिटी हो रही है तो वो उनके लिए भर्ती क्यों नहीं दी गई है। इसके रिगार्डिंग अगर कोई भी कैंपेन वगैरह चलाया जाएगा, ट्विटर कैंपेन वगैरह, तो हम उसके माध्यम से अपनी आवाज़ जो है सरकार तक जरूर पहुंचाएंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे। I hope कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Okay, bye friends.